सीमा अभी पंद्रह साल की ही हुई थी कि उसकी माँ चल बसी। उसके पापा बहुत अजीब से इंसान थे, उन्हें सीमा से कोई मतलब नहीं था। वे बस अपने ही नशे में चूर रहते। एक दिन एक आदमी सीमा के घर आता है और उसे अपने साथ चलने के लिए कहता है। सीमा उससे कहती है, मैं नहीं चलूँगी। वह आदमी कहता है,
ऐसे कैसे नहीं चलेगी? तेरे बाप ने तुझे बेच दिया है। पूरे पाँच हजार रुपए दिए हैं तेरे मैंने। अब बिना जबान चलाए चुपचाप चल।
सीमा कहती है।
मैं नहीं मानती, मेरे पापा चाहे कैसे भी हो, वो मुझे बेच नहीं सकते।
तभी सीमा के पिता घर में आ जाते हैं और उस आदमी से कहते हैं, अरे श्रीमान, आप अभी तक इसे लेकर नहीं गए, जल्दी इसे लेकर जाएं, कहीं आपका मन बदल गया तो मैं पैसे वापस नहीं दूंगा। सीमा तो ये सुनकर बिल्कुल टूट गई थी, पर अब वो करती भी क्या, उसके अंदर इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि अपने पिता का विरोध कर सके। वह चुपचाप उस आदमी के साथ चली गई। वह उसे अपने घर ले गया और एक सामान की तरह रखने लगा। जब जैसे भी उसकी ज़रूरत होती उससे अपनी ज़रूरत पूरी करता और बाद में वो एक कोने में पड़ी रहती। सीमा को वो बहुत बार मारता, उससे बदसलूकी करता। एक साल में सीमा कम से कम दो बार तो गर्भवती हो ही जाती, पर उसकी मारपीट की वजह से बार बार उसका बच्चा गिर जाता, पर किसी को उसकी परवाह नहीं थी। जब तक सीमा 21 साल की हुई तो उसे दो बेटियां पैदा हो गई। फिर उस आदमी का मन सीमा से भर गया तो उसने उसे बाहर निकाल दिया और साथ में उसकी बेटियों को भी। सीमा वापस अपने पिता के घर जाती है, पर उसका पिता कहता है, तू फिर आ गई, इतनी मुश्किल से तो घर से निकाला था, चली जा यहाँ से। सीमा रोते हुए कहती है,
पिताजी, मैं अपनी बेटियों के साथ कहाँ जाऊंगी? मुझे यहाँ रहने दीजिए।
पर उसका पिता उसकी एक नहीं सुनता। सीमा रोड पर आ जाती है, भीख मांगकर अपना और अपनी बेटियों का पेट पालने लगी। एक दिन सीमा सड़क पार करते हुए एक पुलिस की गाड़ी के सामने आ जाती है। पुलिस वाला उनको सड़क पर देखकर उनसे पूछता है, आप लोग इतनी बुरी हालत में सड़क पर क्या कर रहे हैं? आप लोगों के कपड़े भी फटे हुए हैं, आप अपने घर जाइए। सीमा पुलिस वाले को कहती है।
साहेब, हमारा कोई घर नहीं है, कहाँ जाएं हम?
पुलिस वाले को दया आ जाती है, वो उनको एक एनजीओ में भेज देता है, जहां उनको रहने के लिए जगह और खाने के लिए रोटी मिल जाती है। अब वे तीनों वहीं रहती और वहीं काम करती, पर सीमा में कभी इतना साहस नहीं आया कि वह अपने हक के लिए लड़े। उसे जो उसके साथ हुआ उसके लिए कभी इंसाफ नहीं मिला।